Hello students, welcome to RSF fitness academy. तो आज हम डाइट एंड न्यूट्रिशन का पहला टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, BMR. हम सबने सुना है BMR, basal metabolic rate. अब जब हमारी बॉडी रेस्ट पर होती है, कोई भी फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रही होती, तब भी हमारी बॉडी कुछ एनर्जी यूज करती है, कुछ calories यूज करती है। चलो मान लेते हैं जैसे कि हम सो रहे हैं, पूरे 24 घंटे अगर हम सिर्फ सो रहे हैं, क्या हमारा ब्लड सर्कुलेट हो रहा है, क्या हमारा हार्ट पंप हो रहा है, क्या हमारा दिमाग सोच रहा है? तो ये सब काम कैसे होते हैं बॉडी में? इन सब काम के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। जो बेसिक एनर्जी की रिक्वायरमेंट इन सब कामों को करने के लिए हमारी बॉडी यूज करती है, उसी वर्ड को, उसी एनर्जी को हम BMR, basal metabolic rate में डिफाइन करते हैं। I hope so आप ये सब समझ चुके होंगे। तो इन सब कामों को करने के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, जिसको हम बोलते हैं कैलोरी। ठीक है, कैलोरी हम सबने सुना है। तो ये सब एनर्जी जो रिक्वायर्ड होती है इन सब मेटाबॉलिक एक्टिविटीज को परफॉर्म करने के लिए, उस एनर्जी को हम एक्सप्रेस करते हैं किलो calories पर डे। ठीक है, जो कि हमारा BMR होता है। BMR जो होता है वो हमारा किलो कैलोरी पर डे होता है। मतलब कि एक पूरे दिन में जो एनर्जी हमारी इन सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज को परफॉर्म करने में यूज होती है, उसे हम BMR बोलते हैं। BMR हमेशा पूरे दिन का कैलकुलेट होता है और कैलोरी में कैलकुलेट होता है। I hope so आप समझ गए होंगे कि बेसिकली BMR होता क्या है। अब आगे चलते हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग BMR पर। कुछ फैक्टर्स हैं जिससे हमारा BMR डिफाइन होता है, इफेक्ट होता है। पहला, बॉडी साइज और structure, body composition, age, sex, gender, hormonal status और मेडिकल कंडीशंस और emotional stress, body temperature, physical activities और exercise, lifestyle and food habits. मतलब ये सब कुछ फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से BMR हाई लो डिफरेंट होता है अलग-अलग लोगों का। Formula to calculate BMR। अब अगर हमारे को BMR calculate करना है, हमारे को देखना है कि हमारा BMR कितना है, तो कुछ फॉर्मूला है मेन के लिए एंड वुमेन के लिए। ये फॉर्मूला आप यूज कर सकते हो और अपना BMR calculate कर सकते हो। So students, I hope so आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपना डाउट मेंशन कर सकते हैं या फिर कॉल करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
Audio Jungle.